बिहार पुलिस कई मामलों को लेकर सुर्खियों में रहती है। इस बार जो मामला सामने आया है, उसे जानकर आप अपनी हंसी नहीं रोक पाएंगे। लोक आस्था का महापर्व छठ कल से शुरू हो रहा है और इस पर्व में छुट्टी के लिए दिए गए आवेदन पर बिहार पुलिस ने अपने पुलिसकर्मियों से कसम खाने के लिए ऐसे शपथ पत्र तैयार करवाए हैं जो विचित्र हैं। मामला समस्तीपुर का है, जहां बिहार पुलिस के एक जवान की आपबीती सुनकर बड़ा सवाल उठता है कि क्या आस्था पर नौकरी भारी है। पुलिस जवान को छठ की छुट्टी के लिए दिए गए आवेदन के बावजूद छुट्टी नहीं दी जा रही। बावजूद इसके उसे शपथ पत्र दिया गया है, जिसमें लिखा गया है कि छठी मैया की कसम खाकर कहता हूं कि मैं पिछले 40 वर्षों से छठ कर रहा हूं। मैं झूठ बोलकर अवकाश नहीं ले रहा हूं। अगर ये झूठ होगा तो छठी मैया हमारे परिवार को घोर विपत्ति दे। ये शपथ पत्र वायरल हो रहा है। समस्तीपुर के पुलिस चौकी में पदस्थापित जवान नारायण सिंह को यह शपथ पत्र दिया गया है, जो बिहार पुलिस के जवान हैं। उनका कहना है कि मैं छठ के लिए झूठ क्यों बोलूँगा, मैं खुद चौवालीस साल से छठ कर रहा हूं और छुट्टी के लिए कभी ऐसा शपथ पत्र मुझे नहीं दिया गया था। मैंने शपथ पत्र पर हस्ताक्षर कर दिया है क्योंकि मैं झूठ नहीं बोल रहा हूं। इतना ही नहीं, जानकारी के मुताबिक कुछ पुलिसकर्मियों को नारियल दिया गया है, जिसे छूकर उन्हें कसम खाई है कि वो झूठ नहीं बोल रहे हैं कि उन्हें छठ करने के लिए छुट्टी चाहिए। नारियल छूकर भी शपथ दिलाई गई है, जो कि कहीं से तर्कसंगत नहीं है। मामले की जानकारी मिलने के बाद समस्तीपुर शाखा के पुलिस मेंस एसोसिएशन के अध्यक्ष मुकेश कुमार ने कहा है कि छुट्टी के लिए इस तरह का तरीका अपनाना एकदम गलत है, यह हमारी परंपरा के विपरीत है। ऐसा शपथ पत्र और ऐसे कसम दिलाना ये कहीं से व्यवहारिक नहीं है। वहीं समस्तीपुर के एसपी विकास वर्मन ने कहा है कि छठ की छुट्टी को लेकर एक शपथ पत्र वितरित करने की बात कही जा रही है, जिस पर आधिकारिक रूप से हस्ताक्षर किया हुआ है। आधिकारिक तौर पर ऐसा कोई मामला नहीं है। पटना से डेस्क की रिपोर्ट।